Hello friends, welcome to iSpeaks forum. आज हम वीडियो में बात करने वाले हैं कि ELSS क्यों आपके टैक्स सेविंग के लिए एक बेटर ऑप्शन है अगर आप इसे कंपेयर करते हो PPF से। तो आज हम ELSS के बारे में ही बताने वाले हैं। ये सवाल मुझसे काफ़ी लोगों ने पूछा है कि हमें ELSS में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए या PPF में कंटिन्यू रखना चाहिए। तो अगर मैं आज हम, हम, हम ऐसा इन्वेस्टर अगर किसी से भी पूछते हैं और ख़ासतौर से अपने पेरेंट्स से पूछते हैं तो कि हमको अगर टैक्स सेविंग करने के लिए कहाँ इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, तो मोस्ट ऑफ द Investors आपको सजेस्ट करेंगे कि PPF में इन्वेस्ट कर दो, क्योंकि नॉर्मली PPF में इन्वेस्टर सोचते हैं कि आपका पैसा काफ़ी, बेसिकली public provident fund एक काफ़ी रिलायबल एश्योर्ड रिटर्न ऑप्शन लगता है लोगों को, तो इसलिए आपको लोग सजेस्ट करते हैं। लेकिन ये एक भ्रम है जो कि आपके पैसे की एक काफ़ी बड़ी वैल्यू का लॉस कर रहा है, नियरली 21 lakh. मैं आगे वीडियो में बताऊंगा कि मैंने कैसे कैलकुलेट करा है, लेकिन ये काफ़ी बड़ा एक, एक इल्यूजन है कि जो कि आपके पैसे की जो अपॉर्चुनिटी कॉस्ट है वो लगभग 21 lakh रुपए के बराबर है। तो अगर, अगर, अगर आप सैलरीड क्लास हो और अगर आप किसी अपने फ्रेंड्स के कहने पे, कलीग्स के कहने पे PPF में इन्वेस्टमेंट करते हो और आप 1.5 lakh रुपए 15 साल तक, क्योंकि PPF में 15 साल का लॉक इन होता है, 15 साल तक आपको इन्वेस्टमेंट करना होता है मिनिमम, और हर साल कुछ ना कुछ कंट्रीब्यूशन करना होता है। तो अगर आप पंद्रह साल, पंद्रह साल के पीरियड में PPF में हर साल 1.5 lakh रुपए इन्वेस्टमेंट करते हो, क्योंकि एटीसी में 1.5 lakh रुपए की लिमिट है, तो लगभग आपका जो 15 साल में अमाउंट एक्यूमुलेट होता है, मैंने आज के रेट ऑफ इंटरेस्ट पर ये कैलकुलेट करा है, तो हर 15 साल में 8% का अगर आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल रहा है, तो जो टोटल 15 साल में जो आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलता है वो लगभग मिलता है 3,25,000 रुपए करीब का। मतलब जो टोटल वैल्यू आपकी रेडी तैयार होती है, जो आपको मतलब 15वें साल में आपको 3,25,000 रुपये 825 रुपये का इंटरेस्ट मिलेगा। इस तरह से जो पूरा मैच्योरिटी अमाउंट निकल के आता है वो लगभग निकल के आता है forty three lakh point ninety eight thousand rupees. हाँ, क्योंकि नॉर्मली PPF आपका ट्रिपल ई एग्जेम्प्टेड है, मतलब आपको जो मैच्योरिटी अमाउंट मिलती है वो भी Tax-free मिलती है, तो उस पर कोई टैक्स नहीं लगेगा, ये एक अच्छी बात है। लेकिन अगर यही सेम अमाउंट अगर आप ELSS के सबसे बेकार फंड यानी वर्स्ट परफॉर्मिंग फंड में भी अगर वो निवेश करते हो 15 साल के लिए, तो लगभग आपका जो पैसा एक्यूमुलेट होता है इस 15 साल में, लगभग वो उसकी वैल्यू होती है 65.8 lakh, तो लगभग 21 lakh रुपए का डिफरेंस। ये बात मैं ऐसे ही नहीं बोल रहा हूँ, अगर आप किसी भी पर्टिकुलरली किसी वर्स्ट इक्विटी फंड को, वर्स्ट ELSS कैटेगरी के इक्विटी फंड को उठा के देखते हैं, 15 साल उसमें इन्वेस्ट करते हैं, उसका एक कैलकुलेट करते हैं, तो लगभग आपका एक बहुत अच्छा वैल्यू निकल के आता है। तो अगर उसे PPF में कंपेयर करते हैं तो हमेशा वो रिटर्न ज़्यादा दिखेगा आपको, क्योंकि इक्विटी में आपको हमेशा रिटर्न ज़्यादा मिलेंगे अगर 15 साल का आपका टेन्योर है तो।
तो जैसे कि अगर हम टैक्स सेविंग के लिए PPF में इन्वेस्टमेंट करते हैं और इन्वेस्टमेंट होरिजन हमारा पंद्रह साल का होता है, तो PPF में हमें हर साल कुछ ना कुछ कंट्रीब्यूट करना होता है कांस्टेंट बेसिस पर। लेकिन अगर आप इक्विटी मार्केट में निवेश करते हो, पंद्रह साल का आपका टेन्योर होता है, तो इक्विटी मार्केट में ये दो आपके पंद्रह साल के पीरियड में कम से कम दो मार्केट साइकिल्स के अप्स एंड डाउन्स आते हैं। जैसे कि अगर आप बात करें 2000 से लेकर 2018 तक की, तो 2008 में मार्केट काफी गिरा, 40-50% का गिरावट आया था। उसके बाद 2013 से लेकर 2017 तक मार्केट ने बहुत अच्छे रिटर्न्स दिए। दो हज़ार दो हज़ार से लेकर दो हज़ार पाँच तक बहुत अच्छे, दो हज़ार सात तक, सात तक बहुत अच्छे रिटर्न दिए। तो मार्केट में उतार चढ़ाव आता है और पंद्रह साल के पीरियड में इक्विटी में हमेशा से ऐसा रहा है कि कम से कम दो बार मार्केट अप्स एंड डाउन्स होता है। आप मतलब मार्केट में दो साइकिल्स आती ही है। और अगर आप दस साल का एवरेज रिटर्न देखते हैं Mutual funds का, दस साल अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आपको लगभग दस परसेंट का रिटर्न आसानी से मिल जाता है, जो कि आपके PPF रेट ऑफ इंटरेस्ट से कम से कम दो परसेंट तो ज्यादा होगा ही, क्योंकि नॉर्मली PPF पे आपको आठ परसेंट का इंटरेस्ट मिल रहा है अभी। बट अगर आप पंद्रह साल का ट्रैक ट्रैक रिकॉर्ड उठा के देखते हैं तो जो भी वर्स्ट परफॉर्मिंग फंड होगा, मतलब जिसने वर्स्ट परफॉर्मिंग फंड मैंने यहाँ पे जो लिया था एल आई सी टैक्स प्लान या किसी भी पर्टिकुलर टैक्स प्लान को उठा के देख लीजिए, वहां पे आपको दस, ग्यारह, बारह परसेंट रिटर्न तो आसानी से मिले ही है। तो अगर आप पंद्रह साल में किसी भी वर्स्ट परफॉर्मिंग फंड को उठा के देखते हैं तो उसने भी कम से कम बारह से तेरह, पंद्रह, पंद्रह, बारह से तेरह परसेंट रिटर्न्स तो दिए ही है। अब PPF के साथ सबसे एक, एक और चैलेंजिंग फैक्ट ये है दोस्तों कि PPF में जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो फिक्स नहीं है। It keeps changing on the basis of the rate fixed by the government securities और गवर्नमेंट अथॉरिटीज। तो मतलब PPF पे जो आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट वो फिक्स नहीं है, वो हमेशा चेंज होता रहता है। जैसे जैसे गवर्नमेंट, जिस तरह से गवर्नमेंट अथॉरिटी अपना रेट ऑफ इंटरेस्ट चेंज करती है उस तरह से आपका PPF का रेट ऑफ इंटरेस्ट भी चेंज होता रहता है। जैसे कि कुछ समय पहले ये 7.9 था, अभी आठ परसेंट है। और सबसे बड़ी बात, खास बात यह है कि जो आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट चेंज होता है वो सिर्फ ये नहीं है कि जो न्यू कंट्रीब्यूट करोगे आप, न्यू कंट्रीब्यूशन करोगे PPF में उस पर वो अप्लाई होगा। इवन जो भी आपका अभी तक ओवरऑल एक्यूमुलेटेड अमाउंट है, यानी अगर आपने मान लीजिए पांच साल तक आठ परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट पर पैसा इन्वेस्ट करा PPF में, छठे साल से मान लीजिए कि गवर्नमेंट सिक्योरिटीज के रेट ऑफ इंटरेस्ट कम होते हैं या गवर्नमेंट ने अपने रेट ऑफ इंटरेस्ट कम करते हैं, रेट कट करते हैं, तो आपको मान लीजिए छह परसेंट का रेट ऑफ इंटरेस्ट मिला, तो जो छह परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा वो सिर्फ न्यू कंट्रीब्यूशन पे नहीं, जो भी आप एक्यूमुलेटेड अमाउंट होगा PPF पे उस पर भी वो अप्लाई होगा। यानी ओवरऑल जो आपका कंपाउंडिंग इंपैक्ट है उसको थोड़ा और उसमें आपको लूज करना पड़ेगा PPF में, उसकी वजह से। तो उसके नॉर्मली यहाँ पे लॉजिक सिंपल सा दोस्तों यही है कि देखो गवर्नमेंट बेसिकली PPF में जो पैसा आपका इन्वेस्टमेंट होता है वो सीधा सीधा है कि गवर्नमेंट आपसे बोरो करती है, इसलिए उसके एवज में वो आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट देती है। तो नॉर्मली क्योंकि वो पैसा आगे फर्दर इकोनॉमी में डेवलपमेंट में लगता है, इसलिए PPF में आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट आठ परसेंट मिलता है। तो वो डिपेंड करता है, वो चेंजेस होते रहते हैं। और सीधा सी सिंपल सी बात है दोस्तों कि जब गवर्नमेंट बोरो करती है आपसे PPF के वे में, PPF के PPF के एक रूट के थ्रू, और साथ में ही गवर्नमेंट, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज भी आगे मार्केट से, गवर्नमेंट सिक्योरिटी के थ्रू भी पैसा उठाती है मार्केट से। और मान लीजिए अभी जैसा कि 7.3% रेट ऑफ इंटरेस्ट जी सेक रेट्स है, तो सीधा सिंपल सा लॉजिक है दोस्तों कि जब गवर्नमेंट 7.30% के रेट ऑफ इंटरेस्ट पर मार्केट से पैसा उठा सकती है तो वो आपको 7.80 या 8% क्यों पे करेगी? सीधा सिंपल सा लॉजिक है। अगर आप PPF के रेट ऑफ इंटरेस्ट रेट की हिस्ट्री उठा के देख लीजिए, सिंस 1986 की बात कर रहा हूं, तो 1986 से 2000 तक तो PPF के जो रेट ऑफ इंटरेस्ट थे वो लगभग 12% के थे। उसके बाद रेट ऑफ इंटरेस्ट नौ, नाइन पॉइंट फाइव हुए, फिर 9 हुए, फिर 8 हुए, फिर 8.6 हुए, फिर 8.8 हुए, फिर 8.7 हुए, और अभी 7.8 है, फिर 7.6, फिर 8%, यानी अभी 8% चल रहा है। तो PPF के रेट ऑफ इंटरेस्ट हमेशा फिक्स नहीं रहे, यानी एश्योर्ड रिटर्न्स नहीं है कि आपको फिक्स रिटर्न्स नहीं है, कि आपको गारंटी नहीं है कि 8% मिलेगा या 6% मिलेगा, कुछ कह नहीं सकते। जिस तरीके से government rate of interest fix करती है उस तरह से आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा। और हमेशा डेवलप्ड इकोनॉमी में, जैसे जैसे हम जानते हैं कि इंडिया एक डेवलपिंग इकोनॉमी है, आगे जैसे डेवलप, हम डेवलप होते जा रहे हैं या मतलब हमारी इकोनॉमी आगे ग्रो करती जा रही है, उस तरीके से रेट ऑफ इंटरेस्ट और कम होते जा रहे हैं। जो गवर्नमेंट के बॉन्ड्स है, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज पे रेट ऑफ इंटरेस्ट और कम होते जा रहे हैं, तो डिपेंड करेगा। बट आप देखोगे ट्रेंड देखोगे तो ट्रेंड हमेशा यही बोलता है कि रेट ऑफ इंटरेस्ट हमेशा PPF के रेट ऑफ इंटरेस्ट धीरे धीरे कम होते जा रहे हैं। अ, अब आप ये बिल्कुल भी ना सोचो मैंने कि इस वीडियो में जो मैं आपको बता रहा हूं कि मैं PPF के बिल्कुल अगेंस्ट में हूं, मैं PPF के बिल्कुल भी अगेंस्ट में नहीं हूं। मुझे भी लगता है कि PPF एक, एक ऑसम प्रोडक्ट है, बट मेरा मानना दोस्तों है कि PPF सिर्फ एक आपका एक डेट पोर्टफोलियो है। और PPF अगर आप इन्वेस्टमेंट की बात करते हैं, इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियो की बात करते हैं, तो PPF is not enough for your investment portfolio. Let me tell you guys. पहले क्या होता था कि हमारे प्रीवियस जनरेशन में या हमारे पेरेंट्स या हमारे पेरेंट्स या हमारे ग्रैंड पेरेंट्स नॉर्मली उस समय लोग PPF में इन्वेस्टमेंट करना पसंद करते थे। उनका बाय डिफॉल्ट ऑप्शन PPF में इन्वेस्टमेंट करना था अगर उनसे किसी से पूछा जाता था तो। नॉर्मली उसके पीछे रीजन यही था कि जो PPF में आप पहले पैसा इन्वेस्टमेंट करते थे वो टैक्स डिडक्शन तब भी मिलता था। लेकिन सबसे खास बात थी कि 2000 तक यानी सिन, सन ईयर 2000 तक PPF में जो रेट ऑफ इंटरेस्ट थे वो 12% के थे। जैसा मैंने बताया कि 1986 से लेके 2000 तक 12% का रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलता था। एंड इवन तो मैच्योरिटी अमाउंट था वो Tax-free था, इस वजह से लोग बाय डिफॉल्ट PPF में इन्वेस्टमेंट करते थे। लेकिन अब वो सिनेरियो चेंज हो चुका है। अगर आप जस्ट एक मोमेंट, फॉर अ मोमेंट अगर आप एक जस्ट बात सोचे कि PPF में अगर आपको इन्वेस्टमेंट करना है जिसका मैच्योरिटी पीरियड 15 साल है, तो अगर आपका 15 साल का पीरियड है तो बेटर होगा कि आप उसे किसी लॉन्ग टर्म गोल से अलाइन करें जो कि कम से कम 15 साल से ऊपर हो, 15 साल के बाद हो। तो ऑब्वियसली आप अपने 15 साल के अगर 15 साल के लिए इन्वेस्टमेंट कर रहे हो तो रिटायरमेंट के लिए आप उसे अलाइन करोगे। तो सीधा सिंपल सा लॉजिक ये आप आप भी समझते हो, मैं भी समझते, मैं भी समझता हूं कि जब हम लॉन्ग टर्म गोल्स की बात करते हैं तो हम उस एसेट्स में या उस एसेट क्लास में इन्वेस्टमेंट करना पसंद करेंगे जहां पे हमें हायर रिटर्न्स मिले, क्योंकि 15 साल में इन्फ्लेशन भी आपके रिटर्न्स को इरोड करेगा। क्योंकि अगर इन्फ्लेशन अगर सात परसेंट है या छह परसेंट है और अगर आपको आठ परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल रहा है तो लगभग नेट रिटर्न तो आपको सिर्फ एक परसेंट मिल रहा है। तो हमें ये भी चीज ध्यान रखनी पड़ेगी। तो आप अगर लॉन्गर टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो तो आपको ये कंसिडर करना होगा कि आपको उस इन्वेस्टमेंट एवेन्यू में पैसा डालना होगा जहां पे रिटर्न्स ज्यादा मिल सके, जहां पे मैं इन्फ्लेशन को बीट कर सकूं। तो अगर आप पुराने डेटा को उठा के देख लेते हैं, मैं 1979 की बात कर रहा हूं, आप भी खुद कंपेयर कर सकते हो। तो अगर आप 1979 के डेटा को उठा के देख लेते हैं कि अगर आप 15 साल तक इक्विटी में इन्वेस्टमेंट करते हो, कभी भी 1979 से लेके अभी तक 2018 तक अगर आप 15 साल तक कंटिन्यूसली स्टे इन्वेस्टेड रहते हो अपने इन्वेस्टमेंट्स में, तो कभी भी ऐसा सिचुएशन आया नहीं है कि नेगेटिव रिटर्न्स मिला हो। मतलब इवन आप कोई भी मार्केट साइकिल को उठा के देख लीजिए और 15 साल तक अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हो तो कभी भी आपको 12 परसेंट से रिटर्न कम नहीं मिला है 15 साल का टाइम पीरियड में। और ये मैंने कंपेयर भी करके देखा, ये मैंने ऐसा नहीं कि मैं आपको सिर्फ बोल रहा हूं, मैंने ये डेटा भी कैलकुलेट करके देखा। मैंने इसमें मैंने 2000 से यानी सन 2000 से लेकर 2018 तक का फिगर निकाला। और मान लीजिए कि आप डेली इन्वेस्ट करते हो, मतलब आपने डेली इन्वेस्टमेंट करा और उस डेली इन्वेस्टमेंट को 15 साल तक आपने रखा, मतलब 15 साल तक आपने उस, उस पैसे को इन्वेस्टेड रखा, उस इक्विटी में इन्वेस्टमेंट कर रखा। तो अगर आप डेली रिटर्न्स का डेली रोलिंग हर 15 साल के रोलिंग रिटर्न्स निकालते हो कि मैं डेली इन्वेस्टमेंट कर रहा हूं, 15 साल के लिए रख रहा हूं, उसका रोलिंग रिटर्न्स निकालते हो यानी उसका एवरेज रिटर्न्स निकालते हो उन सिनेरियो का, तो जो फिगर सामने निकल के आई है वो निकल के ये आई है कि 99.11% चांसेस ये है कि आपको 15% से ज्यादा रिटर्न्स मिले रहते। मैंने बोला 99.11% चांसेस ये थे कि आपको 15% से रिटर्न ज्यादा मिले होते। मैंने यहाँ पे ELSS कैटेगरी का रिटर्न रोलिंग रिटर्न्स निकाल के ये कैलकुलेट करा। तो यहाँ पे ये डेटा प्रूव करता है, ये एविडेंस काफी रिलायबल है कि अगर आप 15 साल का आपका लॉक इन है, 15 साल के लिए आप पैसा लॉक करना चाहते हो, 15 साल के लिए आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो, तो मैं उस इन्वेस्टमेंट एवेन्यू में उस जगह पैसा क्यों रखूंगा जहां पे मुझे डेट टाइप ऑफ रिटर्न मिल रहा है, debt fund type of return मिल रहा है, यानी आठ परसेंट नौ परसेंट पे मैं पैसा लॉक क्यों करूंगा 15 साल के लिए। बेहतर बेटर होगा कि मैं उस पैसे को इक्विटी में निवेश करूं, इक्विटी में इन्वेस्ट करूं। इसलिए ELSS और वो इवन जो PPF है उसमें फिक्स भी नहीं है रिटर्न रेट ऑफ इंटरेस्ट आपको कितना मिलेगा, तो इसलिए ELSS एक बेटर ऑप्शन है अगर आपका लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट का आपका एक ऑप्शन है। अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो, पंद्रह साल के लिए आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, तो ELSS एक ज़्यादा बेटर ऑप्शन है जो कि आपको अच्छा रिटर्न्स देगा, क्योंकि डेटा तो यही प्रूव करता है। तो आज मेरा वीडियो बनाने का मकसद दोस्तों यही था कि मैं आपको बता सकूं कि ELSS मुझे क्यों लगता है कि PPF से एक ज़्यादा बेटर ऑप्शन है। अगर आपका लॉन्ग टर्म होरिजन है और आप लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो, पंद्रह साल जैसे कि PPF में आप करते हो, तो बेटर होगा कि आप ELSS में इन्वेस्टमेंट करो, क्योंकि PPF में तो फिर भी पंद्रह साल का लॉक इन है, लेकिन ELSS में अगर आपको इमरजेंसी पड़ती है तो तीन साल के बाद वो पैसा विड्रॉ कर सकते हो। लेकिन मेरा मानना तो यही रहेगा कि ELSS में अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हो तो एसआईपी के थ्रू कीजिए, क्योंकि जो लास्ट तीन महीने में जो हैसल होता है टैक्स सेविंग के लिए उसको झेलना नहीं पड़ेगा आपको। अगर हर महीने आप सिस्टमेटिक वे में आप इन्वेस्टमेंट करते हो तो एसआईपी में आपको ज़्यादा बेनिफिट मिलता है और एसआईपी के थ्रू आप अपनी कॉस्ट को भी एवरेज आउट कर पाते हो, क्योंकि हमें मालूम नहीं होता कि जब दिसंबर, जनवरी, फरवरी में जब हम अपना पैसा इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तब मार्केट का कंडीशन क्या है, मार्केट की क्या ट्यूनिंग है, मार्केट किस स्तर पर चल रहा है। अगर मार्केट बहुत बढ़ा हुआ है तो हम हायर प्राइस पे यूनिट्स परचेज करते हो और मार्केट गिरा हुआ है तो आप लोअर प्राइस पे परचेज करते हो। इस प्रॉब्लम को, इस सिचुएशन से बचने के लिए एसआईपी में इन्वेस्टमेंट करना ज़्यादा बेटर है। वहाँ पे ये सोचने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है कि मार्केट बढ़ा हुआ है या कम है या कब इन्वेस्टमेंट करें, वो सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट हो रहा है और वहाँ पे ज़्यादा फायदा मिलता है, क्योंकि आपकी जो कॉस्ट ऑफ फंड है उसका एवरेज आउट हो जाता है over long period of time. तो आज मेरा वीडियो बनाने का मकसद दोस्तों यही था <clears throat> कि ELSS आपके लिए एक बेहतर ऑप्शन क्यों है अगर आप इसे कंपेयर करते हो PPF में। आई बिलीव ये डेटा और एनालिसिस जो मैंने किया है आप लोगों के लिए आपको पसंद आया होगा। Uh, मैं इसी तरीके से पर्सनल फाइनेंस पे, Mutual fund से जुड़ी जानकारी और स्ट्रेटेजीज बेसिकली कि आप कैसा पैसा ज़्यादा कमा सकते हो, इस बारे में वीडियोस ऑलरेडी बनाते रहता हूँ। तो मेरी आपसे विनती है दोस्तों कि प्लीज़ वीडियो के नीचे लाइक का बटन है, लाइक जरूर कीजिए अगर आपको वीडियो पसंद आई है। और अगर आप हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने कलीग्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि आ, उनको भी डिफरेंस मालूम चल सके कि लॉन्ग टर्म में ELSS आपको ज़्यादा बेनिफिट देता है अगर आप अभी भी PPF में इन्वेस्टमेंट करते हो। जैसे मैंने बताया था स्टार्टिंग में कि PPF में आपको लगभग 21 लाख रुपए का डिफरेंस है जो आप एक अपॉर्चुनिटी कॉस्ट लूज कर देते हो अगर आप PPF में लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करते हो। मैंने यहाँ पे वर्स्ट परफॉर्मिंग फंड्स की बात करी थी। तो आई बिलीव वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज वीडियो के नीचे लाइक का बटन है, लाइक जरूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने कलीग्स के साथ वीडियो को शेयर कीजिए। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, धन्यवाद, वंदे मातरम, जय हिंद।